ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत है कि शोर मंच के लाइव फोन इंट्रोग्राम में और मैं हूँ आपके साथ दिवया और दर्शे को माफ कीजेगा इस कारिक्रम में हमें ब्रेक लेना पड़ गया था एक तक्नीकी खराबी के कारण लेकिन उसके बाद इस कारिक्रम में आगे बहुत कुछ है जानने के लिए तो बने रहें कि शोर मंच के साथ डॉक्टर आर्या मैं आपसे जानना चाहूंगी कि हम वीडियो को लेकर के बात कर रहे थे जी जी आम बात करने थे कि वाटर है उसका क्या रोल है जो एसिद्स और बेसिस में आइन्स प्रोड्यूस करने में तो इसमें हम एक छोटा सा वीडियो मैं आपको दिखाता हूं और इस वीडियो में यह होगा कि हम जो हाइट्रोजन प्लूराइड गैस है वो गैस जनरेट करेंगे और उस्पर टेस्ट करेंगे अ मार्य आपको πरकुट करेंगे कि यह हुदा करेंगे संखोड़ाव यह कि येद्स करेंगे क्या होता है तो इसके लिए हमें और इसके पहले हमिने स्तौन के साथ में इटेच violation हुआ है सबसे पहले हम टैस्ट्यूट के अंदर जो हमारा common salt है एन असी एल उसको ले लेंगे sodium chloride को और इसके अंदर अब हम sulfuric acid टालेंगे तो हमने टैस्ट्यूट के अंदर sodium chloride जो हमारा common salt है वो ले लिया और जो sulfuric acid है वो sulfuric acid ले ले लेते हैं जैसे हम इसमें sulfuric acid डालते हैं तो NaCl sulfuric acid H2O4 के साथ में react करता है और जो हमारी hydrogen chloride gas है वो evolve होती है यह देखिए hydrogen chloride के जो देखिए bubbles आपको लिखाई पड़ रहे हैं अब हम यह चेक कर रहे हैं कि यह जो hydrogen chloride है यह जो हमारा blue rhythmus paper है उसको red में convert कर रहा है तो देखिए आज चरह की बात यह है कि जो हमारा blue rhythmus है वो red में convert नहीं हो रहा है लेकिन जब हम भीगा हुआ या moist blue rhythmus paper लेके जाते हैं तो देखिए blue rhythmus paper है वो red में convert हो गया okay so this shows the role of water that is water is very much essential for the producing of the iron वो जो hydrogen chloride है जो gas है hydrogen chloride gas है dry gas है वो hydrochloric acid जब बनेगा then it will be treated with water otherwise वो hydrogen chloride ही रहेगा okay कभी आप लोगों ने सोचा है कि जो दो acids है उन मेंसे कहा जाता है कि यह problem है यह strong acid है और जो दूसरा वाला है वो weak acid है चलिए हम इसको समझते हैं एक example से जिए मैंने दो acid लिये एक axia लिया और एक acetic acid लिये जब मैं hydrochloric acid लेता हूँ hydrochloric acid को generally strong acid कहते हैं comparative to acetic acid अगर आप देखें तो acetic acid है वो हमारे vinegar में शिर्के में पाया जाता है जो खाने की चीजों में इस्तेमाल होता है और इसलिए आपने देखा होगा कि जो शिर्का होता है स्वाद में खटा होता है जो जब मुम शुरूआत में बच्चे को concept देते हैं तो यही बताते ह जिन में जो शुरूद में खटे होते हैं उनमें एसलिए जाता है अब यहां बात यह कि जाती है जो acetyl है acetic acid है वो भीक एसलिए जी, डॉक्तर आनन्न्द, आपने यहां पर बात की कि कि जो खाने के परदात खते लगते हैं. उनको हम रदू के यह कह सकते हैं, और कि के तरीक रदाति हैं, अब जानाँ चाहँऊगी आप से कि कि यह कहने के परदात हैं, उसे मतलब के यह असमें की वह बहुत strong acid होते, corrosive होते हैं, मतलब आगर आप उनको touch भी करेंगे तो चल जाएंगे, इसी ही कहाल यह जाता है कि जब भी आप strong acid के साथ में काम करें, तो आप गुरी precautions के साथ में काम करें, जनरली ऐसा माना जाता है, जो खार्दे-पदार्थ खाने में खटे होते हैं, वो उनमें acid का कुछ content होता है, जैसे कि माली जी विनेगर है, सिर्का है, या इवन आपका जो दही है, जो आप इस्तेमाल करते हैं, वो खटा lactic acid की पज़े से होता है, अगर आप नीगू या जो oranges हैं, उनमें citric acid होता है, इसी तरह से जो tomato है, जो आप उसमें oxalic acid होता है, जो tamarind है, उसमें tartaric acid होता है, तो जो खटापन है, जो acid अम्र जो है, उनकी वज़े से होता है, तो यहां की, जो हम बात कर रहे थे, strong acid और weak acid होता यह है कि, जो दोनों यहां पे hydrochloric acid और acetic acid, दो आपको जो H plus ions दे रहे हैं, लेकिन हो क्या रहा है, जो per unit volume H plus ions HCl ज्यादा देता है, comparative to acetic acid के, या अब यह कह सकते हैं कि, जो acetic acid का dissociation है, या वियोजन है, वो कम है comparative to HCl, और इसी लिए HCl है, वो strong acid है, comparative to acetic acid, यहीं चीज़ बेस के साथ पे भी होती है, अगर आप NaOH, यानि sodium hydroxide, और ammonium hydroxide की बात करें, तो जो sodium hydroxide है, वो strong base है, comparative to ammonium hydroxide, क्योंकि sodium hydroxide, जो उसका dissociation है, OH minus ions में, वो comparatively ammonium hydroxide के ज्यादा होता है, और इसी लिए हम कहते हैं, कि the strength of a given acid or base, depends upon the number of H plus ion or OH minus ion produced, यहां पे यह हो रहा है, जो strong acid or strong base है, वो per unit volume में H plus ion और OH minus ion ज्यादा produce करते हैं, इसलिए वो strong, इसको एक scale है, उस माध्यम से भी समझ सकते हैं, के माध्यम से भी समझ सकते हैं, इसको हम pH scale कहते हैं, और यह जो pH scale होता है, यह 0 to 14 होता है, सबसे पहले इसको आसानी से समझने के लिए, पालीजे, मैंने water लिया, water मतलब, जल जैसे अगर हम लेते हैं, तो जल का जो pH होता है, वो 7 होता है, मतलब जल neutral है, ना तो वो acid है और ना ही base है, अगर water का आप 25 degree centigrade पे pure water लेते हैं, तो उसके अदर H plus और OH minus ion concentration बराबर होती है, मतलब ना तो वो acid है, ना ही वो base है, दोनों में H plus और OH minus बराबर होता है, इसलिए ना तो वो acid है, ना ही वो base है, वो neutral, अब अगर इस water के अंदर आपने acid add कर दिया, तो जैसे ही आपने acid add किया, मैंने आपको बताया, जनरली acid में क्या पाया जाता है, H plus ion, जनरली जो acid होते है, वो H plus ion लेते हैं, तो जैसे ही water के अंदर आपने H plus ion add किये, तो क्या होता है, H plus ion की concentration, OH minus की अपेक्षा जादा हो जाती है, तो अगर आप इदर देखें, तो इसलिए जो उनका pH है, वो 7 से 0, यानि 7 से 0 तक पढ़ता जाता है, तो जितनी ज्यादा concentration H plus ion की होता है, वो acid उतना ही strong होता जाना जाता है, अगर आप acetic acid और HCL की बात करें, तो अगर HCL का जो concentrated hydroplonic acid है, उसका जो pH है, वो 2 या 3 के आस पास आता है, तो जो acetic acid है, वो भी ये भीकर acid, वो उसका जो pH है, वो क बाता है, पांच एक जो ज्यादा H plus ion concentration होती है, उतनी की ज्यादा आपका जो pH है, या उसका acidic nature है, वो increase होता जाता है, जो water के अनदर आप base add करते हैं, तो base में क्या होता है, और OH minus ion concentration ज्यादा होती है, तो OH minus ion concentration की वज़ए से, H plus ion concentration हो ये वो कम हो गई, और इसी लिए जो basic nature ह अगर आप 7 तो ऊपर की तरफ 14 तक जाएंगे, तो जो उसकी बेसिक स्ट्रेंथ है, वो जो बढ़ता चाला जाता है. So pH अगर किसी भी solution है, उसका 7 है, that means that solution is neutral, जैसे की water है, और अगर it ranges from 0 to 7, तब हम यह कह सकते हैं, कि जो solution है, वो acidic है, अमने यह प्रबर्तिका है, और अगर pH 7 से 14 है, तब हम यह कहते हैं, कि जो हमारा solution है, वो जो solution या जो billion है, वो हमारा शार्य प्रबर्ति या जो basic nature का है. जो pH है, pH को पता करने के लिए, आप pH paper भी होता है, आगर pH paper में क्या होता है, एक universal indicator का भी इस्तेमाल कर सकते हैं. universal indicators, बहुत सारे indicators हैं, उनका मिश्रण है, और वो हर pH के अलग color देता है. जैसे आपने शुरूबात में कहा कि बच्चों में बड़ी curiosity या interest रहता है, इस particular acids, or basis or salts को लेके, यह colorful है. तो अगर जो pH paper है, इसका जो different solutions के साथ में जब आप उसको dip करते हैं, तो it will give different colors, और वो different colors के basis पे आप या identify कर सकते हैं, उसका जो pH है, वो pH क्या है. और इसकी जो steps है, वो आसानी से मिल जाती है, और उनके basis पे आप check कर सकते हैं, अगर कोई एक तालाग है, और उस तालाग का आप पानी check करना चाहते हैं, कि कहीं उसमें pollution तो नहीं, pollution की वज़े से acidic nature तो नहीं हो वही है, तो आप pH paper के मात्रम से उसको आसानी से check कर सकते हैं. जी, मैं अभी आपको एक, क्योंकि अभी जो situations हैं, वो हमारे COVID-19 की वज़े से हम घर पे बैठ के बाढ़ाई कर रहे हैं, तो मैं अभी आपको एक virtual mode से बताऊंगा, प्या प्याच से कि हम किस तरीके से घर बैठे हम सीख सकते हैं, कि हम जो pH है किसी की solution का किस तरीके से check कर सक अभी मेरे पास में ना तो pH paper है, ना solution है, मैं किबल technology के basis पे आपको बता रहा हूं, तो मेरे पास में क्या है, मेरे पास में एक reservoir है, this is the reservoir, और मेरे पास में pH paper है, यह pH meter भी कह सकता है, यह pH paper भी, और इस pH paper का जो color है, वो उसी तरीके से है, जैसा कि आपका जो original pH paper होता है, उस टेकी से, ने पास में क्या क्या opportunities है, यह मेरा जो reservoir है, या जो मेरा is her reservoir, इस के अदर क्या क्या चीज़ा हो सकता हूं, आपको पानी को खाली कर सकता हूं, यह वह घ्या, एक बादिया गास में यह के इसके अंदर water add भी कर सकता हूं, tape के द्वारा, I can judge कि कितना water मैंने लिया है, देखिए, I have taken 0.51 liter, that means I have taken approximately 500 ml water मैंने लिया, कौन कौन से मेरे पस में samples हैं, so देखिए, these are the different samples which I have, the drain cleaner, hand soap, blood, spit, water, milk, chicken soup, coffee, orange juice, soda pop, vomit and battery acid, चलिए, इसको इसतेमाल किस तरीके से करना है, तो इसमें यह जो है, यह देखिए, it can be moved from one place to another, जैसे कि आप इसको इसको इसके अंदर dip करते हैं, तो pH हमारा आया 7, that means water is neutral, यह कुछ-कुछ इसी तरीके से है, कि मैंने पानी लिया, और उस पानी के अंदर जो pH paper है, वो dip किया, और उसका color कैसा आएगा, जैसा color आएगा pH paper का इसा ही color show कर रहा है, लेकिन यहाँ digital भी है, तो यह pH show कर रहा है, 7, okay, महां लीजे, मैं orange juice लेता हूं, okay, आज दिव्या जी मेरे साथ में है, और दिव्या जी ने सुभर सुभर orange juice पिया, और orange juice का यह पता करना चाहती है, कि orange juice का pH क्या है, तो देखिए, जैसे कि मैंने orange juice पे इस पे किया, तो orange juice का pH कितना आ रहा है, 3.50, why it is showing, that means orange juice contains, orange juice का जो nature है, कैसा है, acidic है, और उसका pH कितना है, 3.50, अब क्या हुआ क्या हुआ क्या दिव्या जी ने orange juice पिया, और पीने के बाद में शिखाया कि acidity को गए, तो महारे शरीर में अमल बनता है, उसकी वज़े से acidity ह हो जाती है, तो किसी ने कहा कि आप ऐसा कीजिए देवया जी पानी पीचे, तो देखे, अगर मैं इसमें पानी एड करूँगा, तो क्या होगा, तो देखे, जैसे ही मैंने वाटर एड किया, so pH that was from 3.4, it has moved to 3.88, इता pH हो गया, 3.88, that means आप पानी एड करने से उसके अंदर जो उसका pH है, वो बढ़ रहा है, okay, so while it is happening, तो ये बच्चों को self-create, सोचने पर भी विवश्च करता है, जो fat simulations या इस तरह के जो interactives है, कि ऐसा क्यों हो रहा है, dilution से जो आपका pH है, वो बढ़ क्यों रहा है, वाही जे, इसके साथ-साथ, किया आपने कभी सोचा है, कि कितना लिया है, 500 ml blood लिया, अगर मुझे 500 ml को arrange करना हो, तो कितना मुश्किल हो, लेकिन technology आपको ये देती है, मैं ज्यादा भी इसमें ले सकता हूँ, जैसा ही मैं इसको इसके अंदर touch किया, देखिए, dip किया, तो कितना pH आ रहा है, that is 7.4, that means our body is alkaline, तो इस तरह के जो simulations है, ये simulations available है, fact simulations, इन में आप सब का जो आप करके देख सकते हैं, और ये आप कभी नहीं बूलेंगे कि ये जो simulation, ये जो blood का pH चाहिए, ये कुछ-कुछ ऐसे ही है, जैसे आपने करके देखा, तो इसके साथ साथ हमें, जो हमारे कुछ जो हैं, अगर आप virtual labs ऐसी, जिनको आप explore क सकते हैं, आपके बढ़ाई के साथ साथ, तो आप उनको भी कर सकते हैं, जी, ये जो fat simulation को क्या हम offline भी देख सकते हैं, जी, जी, ये fat simulations है, जब मेरा session का end, last slide होगी, इसमें मैं आपको इसका address बताऊंगा, ये Colorado University है, उसका है, और it is the open source, आप इस पे कभी भी कहीं पे इस्तेमाल कर सकते हैं, और best practice में ये है कि, जो भी material इसमें दिया हुआ है, उसको आप free of cost डाउनलोड कर सकते हैं, और डाउनलोड करके आप इसका इसका इस्तेमाल उन जगहें पे भी कर सकते हैं, जहां पे इंटरनेट connectivity नहीं है, तो हम बात ये कर रहे थे कि, acids और bases के बारे में बात की, कि जो acids होते हैं, वो water के अंदर H plus आयन जो देते हैं, और जो base होते हैं, वो OH minus आयन देते हैं, जो हमारा salt होता है, ये जो salt होता है, ये भी acidic basic और neutral परवरती का हो सकता है, और जब भी salt form होगा, जब acid और base को दोनों को आप mix करेंगे, तो जो प water के साथ साथ में salt होता है, तो मुझे लगता है कि हम एक exercise ले लेते हैं, ये exercise आप अपने घर पे भी कर सकते हैं, और इस exercise को मैंने N-R-O-E-R से लिया है, ये इस National Repository of Open Educational Resources, और वहां पे भी, जैसे मैंने ये fat simulations बताएं, और भी इस तरह के जो interactives है वो बहुत सारे हैं, तो वहां पे अगर आप देखिए, more about salts करके है, इस topic से है, देखिए, science secondary label का है, इस पे जो सबसे अच्छी चीज़ ये है, जो इसमें, ये self-explanatory, जो भी चीज़ें वहां पे दी गई हैं, वो बच्चा स्वैन पढ़कर के खुद कर सकता है, उसको किसी teacher के साथ की जरूबत नह करें हैं, तो देखिए, question आया, the question is, which of the following statement concerning the formation of salt is not correct, okay, देखिए, salt will be formed, when Na plus और S of sulfate iron है, उसके बनने पे, जब फोता है, तब एक positive iron और एक negative iron होता है, यहां पे दोनों negative iron है, यहां पे दोनों negative iron है, यह क्लोराइड हो सकता है, वहां इस से, तो यह कहरा है कि not correct, तो इसमें कॉन सा हो सकता है, दोनों negative negative है, तो नहीं हो सकता, तो देखिए, मैंने इस पे click किया, और मेरे पास में option है, check, जैसे मैं check करता हूं, तो देखिए, कितनी अच्छी चीज है, the technology is interacting with me, how it is interacting, the best part is, it is showing me the answer, that is, a salt is formed by the combination of a positive and a negative radical, and the two opposite charged radical, Dr. Anand, मार्क भीजेगा, हम इस स्क्रीन पर नहीं देख पारें, और मैं चाहूंगी कि आप इसको अच्छी से एक बार play कर पाएं, Okay, जी, आप देख पारें, मैं इसको दुबारा से करो, जी, बिलकुल, जी, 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 डॉक्टर आनन, साथ ही साथ आप ये भी हमारे दर्शकों को बताईएगा, अभी ब्रेक से पहले आपने कुछ फॉर्मूलाज बताए थी, एसिट्स को लेकर के और बेसिस को लेकर के, तो होता है कि साइंस में बच्चे काफी सारे फॉर्मूलाज को लर्न करते हैं, याद करते हैं, सीखते हैं और पढ़ते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है, वो कन्फ्यूजन में याद रखना भूल जाते हैं, तो क्या कुछ ऐसा कोई तरीका है जिससे की याद रखा जा सकता है? देखे, जितना आप उसको रटने की कोशिश करेंगे, उतना मुश्किल होता है, तो बेटर होता है कि एक जो कंसेप्ट है, उसको दूसरे कंसेप्ट से सीखने की कोशिश की जाए, तो अगर आप जिससे जब परियोडिक टेपल पढ़ते हैं, तो वहां elements होते हैं, तो different elements के बारे में आप देखे, कि किस element का symbol क्या है, उसकी valency क्या है, और जब उसकी valency है, तो formula डबलब करने की कोशिश कीजिए, तो ये चीज़े हम 9th class में करते हैं, पहले तो आपको इन सब चीजों से डरने की जदू करते हैं, जब भी हम देखते हैं, तो कुछ चीजें इस तरह के आती हैं, कि बच्चा डरने लग जाता है उन सब चीजों को देखके, तो आप डरे नहीं, उनको समझने की कोशिश करें, थोड़ा सा याद करने की कोशिश करें, तो ये जो कुछ है, ये हमारी NROER, that is National Repository of Open Educational Resources, वहाँ पे उपलब्द है, और जिसे ही आप इस को देखेंगे, तो मैं बता रहा था, कि ये self-explanatory है, यहाँ पे जो भी चीजें है, वो कि कैसे इसको इस्तेमाल करना है, आप इसे कैसे कर सकते हैं, तो जैसे कि आपने start twitch किया, तो ये देखे, सवाल आ जाता है, अब सवाल में, जैसे किया आया कि इनमें से कौन सा salt नगी बनाएगा, तो देखे, कुछ इसमें आयंस लिए है, तो salt बनाने के लिए, हमारे बास मे positive और negative है, कि एवल जो हमारा option दिया हुआ है, ये देखे, fourth option है, इसमें नहीं, तो जैसे ही मैंने इसको click किया, और मैंने quiz को लिया, check किया, तो ये मेरे साथ में interact कर रहा है, और interact करके मुझे बता रहा है, कि देखे, मुझे बता भी रहा है, a salt is found well in positive and negative radicals, तो बच्चा इसस एक्सप्लोर करने के लिए भेज सकते हैं, और ये जो quizges है, it can be downloaded, you can say look here, ये option है embedded, मतलब अपनी presentation में भी उसको embed कर सकते हैं, बच्चे के पास में भेज सकते हैं, और इसमें कभी भी, this is the next question, अगर आप next question को देखेंगे, तो ये next question है, जैसे ही अगर आप कोई भी चीज गल retry and social results also, हमारे पास में इतना समय नहीं है, हम ये सब पूरी इसके सवाल कर पाएं, मेरा जो basic मकसद था, कि आप इसको आप देखें, इसको आप explore करें, कि किस तरीके से आप जो चीजें हैं, उनको आप कर सकते हैं, तो जो NROER है, National Repository of Open Educational Resources, उस पे आप इन सब चीजों को explore करें, वहां पर इस तरह कि जो interactives हैं, उन इंटरेक्टेव को आप इस्तेमाल करते हुए, आप जो अपनी learning है, और इस तरह कि जब हम स्कुल नहीं जा पा रहे हैं, तब हम जो इस तरह कि जो exercises हैं, कर सकते हैं, जी, बिल्कुल, इस चैप्टर से जुड़ा हुआ और कोई मेस मेसेज आप हमारे वीवर्स को देना चाहेंगी, आज के सेशन से जोड़ा हुआ कुछ जानकारी और कुछ और ऐसा मेसेज, जो कि इस चैप्टर को जब वो पढ़ेंगे, इस टॉपिक को जब वो पढ़ेंगे, तो उनके लिए बहत हेल्पुल रहेगा, जी, फर्स चीज, जो आपके फॉर्मुलास हैं, थोड़े से जब भी देखें, तो पहले आप जैसे शॉल्ट या एसे या जो बेस हैं, उनके जो फॉर्मुलास हैं, उनका जो नाइंध क्लास में जो चीजे हैं, उनको थोड़ा सा उनसे रिलेट करके पढ़ें, जो चीजे आप बाहरी तोर जैसे कर सकते हैं उनको देखिए, जैसे ये छोटा सा एक आप देखें चेक टॉपिक दिया हुआ है, कि जो ये सॉल्ट्स हैं, जो इनके क्रिस्टल्स हैं, they are really dry, तो इन में कुछ water का component होता है, जैसे copper sulfate है, जो copper sulfate is 5H2O, मतलब उसके अंदर 5 जो water molecules है, they are added, तो copper sulfate is blue color का होता है, अगर आप इसे heat करेंगे, तो heat करने से जो उसका blue color है, बुगायब खुदाता है, and they will become white in color, okay, तो इस तरह की चीज़े हैं, आप उसको relate करने की कोशिश करें, ये जो water of crystallization is present because of the 5H2O, जैसे ही आप उसे heat करेंगे, तो वो white color में चीज़ दाएगा, और white color का जो copper sulfate है, that is the unhydrated copper sulfate है, ये वापस अगर उसमें आप पानी add करेंगे, तो वो वापस blue color की hydrated copper sulfate में change हो जाएगा, तो चीज़ों को आप ये कोशिश, जैसे इसका जो concept का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, ये ऐसे कौन-कौन से चीज़ें हैं जिनने की water present है, तो आपने 5 चीज़ें लेली, आपने mustard oil ले लिया, you have taken the petrol, you have taken the ethanol, you have taken the water, you have taken one more substance, और उनमें आपने ये जो white color का जो enhydrated copper sulfate है, वो dissolved किया, तो किनमें से blue color में change हो जाता है, अगर आप देखें तो वो, जिसमें water का content है, जिसे ethanol है, जिसे ethanol है अगर पेट्रोल के अंदर आप डाल लेंगे, तब उसमें change नहीं होता है, तो अपनी बाहरी किताबी knowledge है, उसको बाहरी knowledge है, जो बाहरी ज्यान है, उसके साथ पे दुनिया से अगर आप जोडेंगे अपने ज्यान को, तो आप ज्यादा पेटर तरीके से उसे सिख पाएंग जो आप textbook है, वो तो आप इस्तेमाल करते हैं, तो NCRT की जो laboratory manual है, या जो exemplar problems है, इन के साथ साथ, आप जो web resources है, इन web resources को भी explore कर सकते हैं, इसमें जो NROER, मैंने जो आपको बताया, इसमें नेशनल repository of open educational resources, that is, you can find it at nroer.gov.in और इस पे आपको, मैंने जितने भी material या जो video इस्तेमाल किये हैं, इसके साथ साथ e-partshala, और जो fact simulation है, जो मैंने दिखाई थी, यह fact.collirato.edu, यहां से आप इनको access कर सकते हैं, और इस्तेमाल कर सकते हैं, जे बिल्कुल, डॉक्टर आनंद, हमसे जोडने के लिए इतनी सारी जानकारी, साजह करने के लिए महतपूर्ण बातों से अवगत करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद. जी, मैं, टैंक्यू. जी, किशोर मंच पर लाइव कारिकरम का सिलसला आगे भी लगातार जारी है, बागी के विश्यों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहें, किशोर मंच बने रहें, किशोर मंच के साथ, लेकिन अभी के लिए दीजे जाज़त, तवस्कार.